नमस्कार, न्यूज़ नेशन पर ओकिनामा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ अखिल गुप्ता। IPL 2024 में सोमवार का दिन बड़ा ही खास होने वाला है, क्योंकि इस दिन मैदान पर दो बड़ी टीमों का आमना सामना है। मुंबई इंडियंस के सामने होगी राजस्थान रॉयल्स। अब ये मुकाबला खास इसलिए है क्योंकि एमआई को अपनी पहली जीत की तलाश है, जबकि राजस्थान रॉयल्स विजय रथ पर सवार है। राजस्थान रॉयल्स ने दो मैच खेले हैं और दोनों में ही शानदार जीत दर्ज की, लेकिन मुंबई इंडियंस की किस्मत अभी भी सोई हुई है। आईपीएल शुरू हुए एक हफ्ते से ज़्यादा का समय हो चुका है, लेकिन एमआई पांच बार की चैंपियन को अभी भी अपनी पहली जीत का इंतजार है। ये मुकाबला खेला जाएगा मुंबई इंडियंस के घरेलू मैदान यानी कि Wankhede Stadium में। अब Wankhede Stadium में मैच है तो एक चीज़ तो पक्की है, एक चीज़ गारंटी है कि MI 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 पलटन, मुंबई मुंबई का शोर ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। यानी कि मुंबई इंडियंस का जो क्राउड है वो ज़बरदस्त तरीके से अपनी टीम को सपोर्ट करने पहुंचेगा। यानी कि मुंबई इंडियंस का क्राउड RR के लिए परेशानी खड़ी कर सकता है, क्योंकि मुंबई इंडियंस का क्राउड मुंबई की टीम के लिए बारहवें प्लेयर का काम करता है। चूंकि ये मुकाबला Wankhede Stadium में खेला जाएगा, तो चलिए जानते हैं कि इस मुकाबले की पिच कैसी होगी, इस मैच के दौरान मौसम का हाल कैसा रहेगा, मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स की प्लेइंग 11 कैसी होने वाली है, दोनों टीमों की मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे, दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है उसके बारे में बात करेंगे, बात करेंगे मैच प्रेडिक्शन की। फैंटेसी टीम अगर आप बनाते हैं तो फैंटेसी अपनी टीम में किस खिलाड़ी को कप्तान बना सकते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे, मुकाबला कहां पर देख सकते हैं, फ्री में मुकाबला कैसे देख सकते हैं वो भी आपको बताएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक न्यूज़ नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि पूरे आईपीएल आपको ओके नामा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग इसी प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं MI vs RR match की pitch report की। वानखेड़े की पिच पर अच्छी बल्लेबाजी देखने को मिलती है, जिसकी मदद से टीमों को हाईएस्ट स्कोर बनाने में आसानी रहती है। हालांकि इस मैदान की पिच स्पिनर्स को भी विकेट लेने में मदद कर सकती है। मुंबई का रिकॉर्ड यहां पर बहुत अच्छा रहा है। एमआई टीम ने यहां पर अठहत्तर मैच खेले, जिनमें उनचास में टीम ने जीत हासिल की। तो pitch report के according Mumbai versus Rajasthan match में रनों की बारिश देखने को मिल सकती है। एक हाई स्कोरिंग मुकाबला हो सकता है और Wankhede Stadium का इतिहास ऐसा ही है, यहाँ पर हमेशा हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलते हैं और टारगेट का पीछा करने वाली टीम जीत दर्ज करती है। मतलब मोस्टली ऐसा देखा गया है। तो यहाँ पर हार्दिक पांड्या टॉस जीते या संजू सैमसन टॉस जीते, दोनों ही कप्तानों की रणनीति ये होगी, दोनों की कप्तानों की विचारधारा ये होगी कि टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी की जाए, क्योंकि एंड के समय में टारगेट का पीछा करना इस मैदान पर काफ़ी ईजी रहता है और फैक्टर भी रहती है, तो जिसका मदद जिसकी मदद चेस करने वाली टीम को मिल सकती है। और जो कि एमआई का रिकॉर्ड यहां पर ज़बरदस्त रहा है, अठहत्तर में से उनचास मुकाबले मुंबई इंडियंस ने जीते हैं, तो यहां पर इस टीम को अपनी पचासवीं जीत का इंतजार होगा, तलाश होगी और उम्मीद करते हैं कि मुंबई का पलड़ा इस मैच में थोड़ा भारी रहेगा, अच्छा परफॉर्मेंस टीम करेगी। अब बात कर लेते हैं कि इस मैच के दौरान यानी कि एक अप्रैल को मुंबई के मौसम का हाल कैसा रहने वाला है, कहीं बारिश क्रिकेट के रोमांच को खराब तो नहीं करेगी। वेदर रिपोर्ट पर अगर नजर डालें, सोमवार को मुंबई का तापमान 30 डिग्री के आसपास रहने की उम्मीद है। बारिश की कोई संभावना नहीं है, लेकिन ह्यूमिडिटी तिहत्तर प्रतिशत रह सकती है।
यानी कि सोमवार को Wankhede Stadium मुंबई में बारिश की दूर से दूर तक कोई गुंजाइश नहीं है, बारिश की कोई संभावना नहीं है। लेकिन चूंकि Wankhede Stadium में मैच हो रहा है, अब बारिश तो होगी, चौके छक्कों की बारिश होगी, हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिलेगा। हो सकता है कि इस मैदान पर 200 रनों का टारगेट भी चेज हो जाए। अब 200 का टारगेट चेज होगा, यानी कि चौके और छक्कों की झमाझम बरसात देखने को मिलेगी। अब बात कर लेते हैं कि हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है। मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स का आईपीएल हिस्ट्री में अब तक कितनी बार आमना सामना हुआ और किस टीम का पलड़ा भारी रहा। अगर MI vs RR के हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच अब तक आईपीएल के इतिहास में कुल 28 मुकाबले खेले गए। इस दौरान मुंबई ने 15 जीते और 12 में राजस्थान को जीत मिली। एक मुकाबला बिना किसी रिजल्ट के खत्म हुआ था। यानी कि अब तक जो 28 मैच खेले गए हैं उनमें मुंबई इंडियंस का पलड़ा थोड़ा नहीं बल्कि थोड़ा ज़्यादा भारी नज़र आता है, क्योंकि टीम ने 28 में से 15 मुकाबले अपनी जेब में किए और 12 में राजस्थान रॉयल्स ने बाजी मारी। लेकिन करंट सिनेरियो क्या कहता है? करंट सिनेरियो ये कहता है कि राजस्थान रॉयल्स को रोकना किसी भी टीम के लिए काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि टीम कमाल की लय में है, बल्लेबाज अच्छा कर रहे हैं, कप्तानी संजू सैमसन की मिली जुली रही है, लेकिन टीम के बॉलर्स भी टीम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं। यानी कि हेड टू हेड में पलटा भले ही मुंबई इंडियंस का भारी हो, लेकिन इस सीजन उनको अपनी पहली जीत की तमन्ना पूरी करने के लिए राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ कड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी, खूब पसीना मैदान पर बहाना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं कि दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 क्या हो सकती है। क्या दोनों टीमें अपनी प्लेइंग 11 में कुछ चेंज करेंगी, बदलाव करेंगी? सबसे पहले बात करते हैं मेजबान मुंबई इंडियंस की। मुंबई इंडियंस की संभावित प्लेइंग 11 पर अगर गौर करें, रोहित शर्मा, ईशान किशन विकेटकीपर, तिलक वर्मा, नमन धीर, हार्दिक पांड्या कप्तान, Tim David, Shams Mulani, Piyush Chawla, Gerald Coetzee, Jasprit Bumrah और ल्यूक वुड। पिछले मैच में मुंबई का सामना सनराइजर्स हैदराबाद से हुआ था, जहां पर हैदराबाद ने मुंबई की खूब पिटाई की। टीम ने 20 ओवर में 277 रन बोर्ड पर लगा दिए। मुंबई का हर एक गेंदबाज एसआरएच के सामने पानी भरता हुआ नजर आ रहा था। क्या कप्तान हार्दिक पांड्या, क्या जसप्रीत बुमराह और क्या 17 साल के युवा केवन मफाका। मफाका का डेब्यू हुआ, लेकिन बहुत खराब डेब्यू रहा। अपने चार ओवर में उन्होंने बिना किसी विकेट के छियासठ रन खर्च कर दिए। ऐसे में शायद प्लेइंग 11 से राजस्थान के खिलाफ उनकी छुट्टी हो सकती है और ल्यूक वुड को खेलने का मौका मिल सकता है। ये वही ल्यूक वुड है जिन्होंने पीएसएल में बाबर आजम की कप्तानी वाली पेशावर ज़ल्मी की ओर से क्रिकेट खेला था और 10 मैचों में 11 विकेट भी चटकाए थे। अच्छी लय में नजर आए थे और ल्यूक वुड टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलने में माहिर है, इंग्लैंड के तेज गेंदबाज हैं। ऐसे में उनको प्लेइंग 11 का टिकट मिल सकता है। शम्स मुलानी की भी प्लेइंग 11 में वापसी देखने को मिल सकती है। अब बात कर लेते हैं राजस्थान रॉयल्स की संभावित प्लेइंग 11 क्या हो सकती है। यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। संजू सैमसन कप्तान और wicketkeeper, Riyan Parag, Shimron Hetmyer, Dhruv Jurel, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Yuzi Chahal, Sandeep Sharma और आवेश खान। राजस्थान रॉयल्स की टीम चूंकि अपने दो मैच खेले हैं, दोनों में जीत कर आ रही है, शायद प्लेइंग 11 में इनकी संभावना, गुंजाइश के बदलाव की संभावना बहुत कम नजर आ रही है। आरआर की टीम शायद ही अपनी प्लेइंग 11 में कोई चेंज करती हुई नजर आएगी। टीम अच्छी लय में है, हालांकि जॉस बटलर की खराब फॉर्म अभी चिंता का बड़ा विषय बनी हुई है। जॉस बटलर ने पहले दो मैचों में उस तरह की लय नहीं दिखाई, उस तरह का स्ट्राइक रेट उनका नज़र नहीं आया और पिछले वर्ल्ड कप से, वनडे वर्ल्ड कप से ही वो खराब लय में है। उनकी बल्लेबाजी लगातार फ्लॉप हो रही है। ऐसे में जॉस बटलर की फॉर्म ने वाकई में टीम की चिंता बढ़ा रखी है। मैच प्रिडिक्शन की अगर बात करें, सबसे पहले बात कर लेते हैं राजस्थान रॉयल्स के संतुलन की। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि राजस्थान के लिए एकमात्र समस्या ये है कि जॉस बटलर का बल्ला आग नहीं उगल रहा है। यशस्वी जायसवाल इंग्लैंड सीरीज में लीडिंग रन स्कोरर थे, प्लेयर ऑफ the series थे, 712 रन उनके बल्ले से निकले थे, लेकिन आईपीएल के शुरुआती दो मैचों में उन्होंने टीम को स्टार्ट दी, लेकिन बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। पहले मैच में संजू सैमसन का बल्ला बोला, लेकिन दूसरे मैच में दिल्ली के खिलाफ वो छोटी पारी खेलकर आउट हो गए। लेकिन रियान पराग ने अभी तक दोनों ही मैचों में प्रभावित किया है। पहले मैच में तिरालीस किए, दूसरे मैच में नाबाद चौरासी रन बनाकर मैदान से बाहर लौटे। जब छत्तीस पर आरआर का स्कोर तीन हो चुका था, तीन विकेट गिर चुके थे, वहां पर पारी को संभाला था रियान पराग ने और क्या आउटस्टैंडिंग पारी खेली थी। शिमरोन हेटमायर, उनको शुरुआत मिलती है लेकिन बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाते। ध्रुव जुरेल अभी तक दोनों पारियों में बीस बीस रन बनाए हैं, अच्छी बल्लेबाजी की है। पिछले मैच में दिल्ली के खिलाफ आर अश्विन का बल्ला भी चमका था, जहां पर उन्होंने तीन छक्कों की मदद से एक कैमियो रोल प्ले करते हुए तेज तरार उनतीस रन बनाए थे। यानी कि आरआर की बल्लेबाजी में मुझे तो कोई कमी नजर नहीं आती। टीम की बॉलिंग अच्छा कर रही है। नांद्रे बर्गर लगातार एक सौ पचास की गति से ऊपर की गेंदबाजी कर रहे हैं। ट्रेंट बोल्ट वानखेड़े में खेलने का अनुभव इनके पास है और जब ट्रेंट बोल्ट के हाथ में गेंद होती है तब एक बात की तो श्योरिटी पक्की है कि पहले ओवर में विकेट जरूर आ रहा है। उसके अलावा शुरुआती छः ओवर का जो पावर प्ले होता है, कम से कम दो विकेट या तीन विकेट ट्रेंट बोल्ट की जेब में ज़रूर होंगे। उसके अलावा टीम के पास यूजी चहल हैं जो कि अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, दो दो विकेट की औसत बना रखी है। आर अश्विन अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, तो मुझे तो आरआर की टीम में कोई समस्या नज़र नहीं आती, कोई कमी नज़र नहीं आती है। इस मैच में आरआर को जीत का फेवरेट माना जा सकता है। लेकिन अगर मुंबई इंडियंस की बात करें तो इस टीम में कमियां ही कमियां नजर आ रही हैं। हार्दिक पांड्या को जब से कप्तान बनाया गया है, कप्तानी अच्छी हो नहीं रही है। पहले मैच में टीम बिखरी हुई नजर आई, दूसरे मैच में हैदराबाद के खिलाफ जब टीम का सामना हुआ वहां पर तो टीम की मानो पोल पट्टी सब खुल गई। गेंदबाजों ने दो सौ सतहत्तर रन पिटवा दिए। उसके अलावा जब चेज करने टीम उतरी दो सौ छियालीस रन जरूर बनाए, फाइट जरूर की, लेकिन मैच हार गई। रोहित शर्मा ने दोनों मैरियों में शुरुआत टीम को दिलाई है, बड़ा स्कोर नहीं बना पाए हैं, लेकिन हार्दिक पांड्या हार्दिक पांड्या नई गेंद से शुरुआत कर रहे हैं, जो कि टीम के लिए सबसे बड़ी माइनस पॉइंट साबित हुआ है। टीम की हार का सबसे बड़ा कारण रहा है हार्दिक पांड्या की गेंदबाजी। बल्लेबाजी में भी हार्दिक पांड्या बिल्कुल फ्लॉप रहे हैं, दोनों पारियों में कुछ खास नहीं कर पाए। दोनों पारियों में हार्दिक के पास मौका था एक फिनिशर के रूप में उभर कर आने का, लेकिन उन्होंने गुजरात के खिलाफ और हैदराबाद के खिलाफ दोनों ही मैचों में फैंस को निराश किया। गेंदबाजों में बुमराह को छोड़ दिया जाए तो कोई भी गेंदबाज अच्छी लय में नज़र नहीं आ रहा है। जिस गति से, जिस स्पीड से, जिस लय से बुमराह ने इंग्लैंड सीरीज़ में परफॉर्मेंस किया था, वही लय अभी तक आईपीएल में देखने को मिली है। लेकिन बल्लेबाजी में अकेले रोहित शर्मा, गेंदबाजी में अकेले जसप्रीत बुमराह, ये दो खिलाड़ी आपको मैच नहीं जिता सकते। मैच जीतना है तो पूरी टीम को कंबाइंड परफॉर्मेंस करना पड़ेगा। खासतौर पे हार्दिक पांड्या को बुमराह का सही तरीके से इस्तेमाल करना पड़ेगा। बुमराह के हाथ में नई गेंद थमानी पड़ेगी। अब पावर प्ले के बाद आप अगर आप बुमराह को बॉलिंग देंगे तो फिर क्या ही फ़ायदा। अगर आप जब तक नई गेंद बुमराह को नहीं थमाएंगे, आप मैच नहीं जीत सकते। ऐसे में अगर मुंबई इंडियंस को अपनी पहली जीत दर्ज करनी है आईपीएल 2024 में तो कप्तान हार्दिक पांड्या को अच्छी कप्तानी पड़े करनी पड़ेगी, बुमराह का सही से इस्तेमाल करना पड़ेगा और ख़ुद को बल्लेबाजी ऑर्डर में थोड़ा ऊपर प्रमोट करना पड़ेगा, तभी शायद मुंबई के भाग खुल सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये मुकाबला Wankhede Stadium में है तो मुंबई के पास सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि वहाँ का क्राउड, क्योंकि मुंबई का क्राउड हमेशा मुंबई इंडियंस के लिए ट्वेल्थ प्लेयर का काम करता है, सामने वाली विपक्षी टीम पर दबाव पैदा करता है। ऐसे में उम्मीद है कि मुंबई इंडियंस इस मैच पे थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस करेगी और सीज़न की पहली जीत भी दर्ज करेगी। बात अगर आप फैंटेसी की करें, फैंटेसी टीम बनाते हैं तो मुझे लग रहा है कि रियान पराग पर आप दाव खेल सकते हैं, क्योंकि पहले दो मैचों में जिस तरीके का उनका परफॉर्मेंस रहा है, कमाल की लय में है, डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा कर कर आ रहे हैं, तो आप इनको आंख बंद कर कर अपनी टीम का कप्तान तो बना ही सकते हैं। क्या पता आपको पॉइंट्स ला दें, क्या पता आपकी किस्मत रियान पराग के बदौलत चमक जाए। वैसे अगर बात करें कि मुकाबला आप कहाँ पे देख सकते हैं तो इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट स्पोर्ट्स 18 पर देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप फ्री में इस मुकाबले का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जियो सिनेमा ऐप पर आप बिना कोई पैसा खर्च किए इस मुकाबले को फ्री में देख सकते हैं। लेकिन आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आप News Nation Sports पर बने रहें, आपको pitch report मिलेगी, टॉस के समय का लाइव मिलेगा, मैच के बाद की फुल एनालिसिस आपको मिलेगी, तो आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको बने रहना है न्यूज़ नेशन पर और News Nation Sports पर। ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही कमेंट करिए ज़रूर बताएं कि RR वर्सेस MI में कौन सी टीम ये मुकाबला जीतने वाली है।